हलो फ्रैंस, मैं हूँ आस्ट्रोलाजर एक्ता आज मैं आप से बात करूँगी केप्रिकॉन याने मकर राशी के बारे में मकर राशी का आकार मगरमस जैसा माना जाता है मकर राशी एक स्त्री राशी है, चर राशी है प्रित्वी तत्व की राशी कहलाती है और शूद्र जाती की राशी है मकर राशी श्यनी माहराज की राशी है इस राशी में गुरु ग्रह नीच का होता है और मंगल ग्रह उच्च का माना गया है मकर राशी का स्थान व्यक्ति के पैरों पर और स्पेशली उसके घुटनों पर होता है मकर राशी के जातक दिखने में दुबले पतले और सामान्य स्वास्थे वाले होते है मकर राशी के जातकों का जीवन बहुत ही रहस्यमही होता है मकर राशी के लोग बहुत ज़्यादा सीक्रेटिव होते हैं अपने दिल की बात easily किसी के सामने बोलते नहीं है इसके अलावा मकर राशी के लोग self confident भी होते हैं और अपना प्रभाव दूसरों के उपर डालने की क्षमता इन में बहुत होती है मकर राशी के लोग भगवान, इह लोग, परलोग इन सब को बहुत ज़्यादा मानते हैं और इन जातों का occult science, गुप्त विद्या, astrology इन सब चीजों में बहुत ज़्यादा इंट्रेस्ट रहता है इन लोगों में अहंकार भी बहुत ज़्यादा होता है कभी-कभी मकर राशी के लोग मूम या मिठ्टू भी हो जाते है इन लोगों को display life बहुत ज़्यादा पसंद है और मकर राशी के लोगों का अपनी जुबान पर कभी भी कंट्रोल नहीं रहता इन लोगों को दिन में काम करने में बहुत ज़्यादा आलस लगता है मकर राशी के लोग दिन की अपेक्षा रात में काम करना ज़्यादा पसंद करते है मकर राशी के लोगों का पारिवारिक जीवन मिश्रित सुक देने वाला होता है मकर राशी के पती-पत्नी एक दूसरे के उपर अपने विचार लागने की कोशुश हमेशा करते है और इसलिए मकर राशी के अगर husband wife हो तो उन दोनों में बहुत ज़ादा मन मुटाव रहता है और इसलिए ऐसे लोग जीवन से थोड़े से दुखी और निराश हो जाते है मकर राशी के जातक थोड़े से चंचल और अस्थीर स्वभाव के भी होते है और ये लोग बहुत ज़ादा expenses करते है मकर राशी के जातक romantic भी होते है और opposite sex के लिए इन लोगों का बहुत ज़ादा attraction होता है मकर राशी शनी देव की राशी है और शनी देव को luxury, glamorous चीजों से ज़ादा परमार्थ पसंद है और इसलिए मकर राशी के लोगों को वो परमार्थ की ओर लेकर जाते है और इसलिए उन्हें एहिक सुखों से दूर रखते है मकर राशी के career याने कार्यक्षेत्र है पुलिस, army, engineering, इसके अलावा construction करने वाले लोग, ठेकेदार, पहलवानी, sports या फिर mining, इसके अलावा लकडी, लोहा और कोईले के व्यापारी, astrologers, advocates ये सब भी मकर राशी के अंडर आते है जेलर और कफन विक्रेता भी कुछ हद तक मकर राशी के अंडर आते है तो ये कुछ व्यवसाय थे मकर राशी वालों के लिए मकर राशी का favorable color है blue, क्योंकि ये शनी भगवान का color है इसके अलावा मकर राशी वाले लोगों ने शनी देव की और हनुमान जी के उपासना हमेशा करने चाहिए इससे इनके मुश्किले काफी हद तक कम हो जाएगी मकर राशी वालों के लिए परमार्ट करना, भगवान की सेवा करना इसके अलावा गरीब लोगों की या जरुरत मन लोगों की सेवा करना बहुत जादा फायदे मन होता है वरना इनकी life में कुछ उदासी इंता आती है या फिर नैराश्य आता है या फिर इनकी तबियत खराब हो सकती है इसलिए अगर आप गरीबों के सेवा करेंगे तो आपको बहुत जादा राहत मिलेगी ये मेरा आज का वीडियो था केपरी कौन के उपर आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताईए कुछ भी क्वेरीज हो या फिर आस्त्रोलोजिकल कंसल्टेशन चाहिए हो तो एकता.cootker at the rate gmail.com पे आप अपना सवाल मुझे पूच सकते है तैंक यू सो मच पर वाचिंग माई वीडियो टेक केर बाई